Hello students, let us start lecture number 8.2 part 1। आज हम लोग Fundamental principle of counting के कॉन्सेप्ट स्टडी करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा का पूरा permutation combination इसी के ऊपर बेस्ड है। अगर एक बार ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए तो आगे आपको permutation combination में कहीं बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। और उसके अलावा हम लोग इसी के ऊपर बेस्ड ml Aggarwal की एक्सरसाइज 8.2 की क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो देखते हैं Fundamental principle of counting क्या है। एक बार इसका स्टेटमेंट लिख लेते हैं। तो देखिए इस कॉन्सेप्ट को समझिए। देखिए कभी भी कोशिश, ऐसी कोशिश मत करिए कि बिना कॉन्सेप्ट समझे सीधा जो है आप क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करें। कॉन्सेप्ट समझिए, थोड़ा सा समय लगेगा, बट वो समय, वो टाइम आपका बहुत इजीली कवर अप हो जाएगा जब आपको क्वेश्चन बहुत कम शॉर्ट पीरियड में सॉल्व होने शुरू हो जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कॉन्सेप्ट। कहता है कि if an event occurs in n different way, इसे साथ साथ एक एग्जाम्पल से भी ले लेते हैं कि सपोज आपके पास you have to dressed up, आपको ड्रेस्ड अप होना है और आपके पास सपोज टू जीन्स हैं, ओके, और एक जीन्स आपको चूज करनी है, ड्रेस्ड अप होने के लिए एक जीन्स चूज करनी, तो क्या कर सकते हैं आप जीन्स जे वन चूज कर सकते हैं या जे टू जीन्स चूज कर सकते हैं। देखिए हम दोनों मेथड से चलेंगे। यहां पे आपके पास ये है लिस्टिंग मेथड और ये आएगी आपके पास काउंटिंग टेक्निक, जो ये Fundamental principle of counting बता रहा है कि ये कह रहा है Fundamental principle of counting कि if an event occur in n different way. अब आपके पास दो जीन्स है, दो जीन्स में से आपको एक जीन्स चूज करनी है, तो कितने तरीके से हो सकती है? आप दो मेथड से हो सकती है। आप पहली जीन्स चूज कर सकते हैं, आप फर्स्ट जीन्स चूज कर सकते हैं या सेकंड जीन्स, दो ही ऑप्शन है आपके पास चूज करने के। तो if an event occur in n different ways, यहां पे आपके पास टू डिफरेंट वेज से ये इवेंट हो सकती है। And if when it has occurred, जब ये हो जाए, a second event can occur in n different ways. अब आपके पास थ्री या फोर जो है, फोर टी शर्ट है, अब आपको एक टी शर्ट भी चूज करनी है, तो ये हमारे पास आ जाएगा। यहां पे हम लोग इसको करेंगे लिस्टिंग मेथड से और ये करेंगे हम काउंटिंग टेक्निक से, ओके, जो हमारे पास Fundamental principle of counting. अब आपके पास फोर टी शर्ट है, तो फोर टी शर्ट को आप एक टी शर्ट आपको चूज करनी है, तो कितने तरीके से चूज कर सकते हैं? आप पहली ले सकते हैं, दूसरी ले सकते हैं, तीसरी ले सकते हैं, चौथी ले सकते हैं, फोर ही वेज है आपके पास। तो यहाँ पे second event can occur in n different ways, four ही वेज से हो सकती है। Then the total number of, देखिए स्टेटमेंट क्या कहता है, then the total number of different ways of occurring of the two event, इन दोनों इवेंट के ऑकर होने की जो नंबर ऑफ वेज है वो क्या है, वो m इंटू एन है, means two into four, that is एट नंबर ऑफ वेज हैं आपके ड्रेस्ड अप होने के। आप एट तरीके से ड्रेस्ड अप हो सकते हैं। ओके, तो ये तो आपके पास है काउंटिंग। अब आप लिस्टिंग मेथड देखिए, लिस्टिंग मेथड से थोड़ा विजुअलाइज हो जाता है, फिर हम बाद में करेंगे तो इसे काउंटिंग टेक्निक से ही सभी क्वेश्चन को, पर लिस्टिंग मेथड देख के थोड़ा विजुअलाइज करके फिर काउंटिंग मेथड हमें आसान लगना शुरू हो जाता है। अब देखिए लिस्टिंग मेथड में क्या कहते हैं कि आपके पास जीन्स जे वन थी, अब आपको शर्ट टी शर्ट चूज करनी है तो आप क्या कर सकते हैं, टी वन, आप जैसे हम टी वन ले लेते हैं, टी वन शर्ट ले सकते हैं, टी टू ले सकते हैं, टी थ्री ले सकते हैं या टी फोर ले सकते हैं। सपोज ये टी शर्ट है, तो जे वन जीन्स जब आपने चूज करी तो कोई सा भी एक आप कॉम्बिनेशन इसमें ले सकते हैं। तो क्या क्या कॉम्बिनेशन आ गए, J one T one, J one T two, J one T three, J one T four. इसी तरह से जरूरी नहीं कि आप जे वन जीन्स ले, आप जे टू जीन्स ले सकते हैं। जे टू जीन्स लेके फिर आप टी वन ले सकते हैं, टी टू ले सकते हैं, टी थ्री ले सकते हैं और टी फोर ले सकते हैं। यानी कि J two T one, J two T two, J two T three और J two T four. Okay, तो टोटल नंबर ऑफ वेज कितने हो गए, अगर आप इसे काउंट कर लें यहां से यहां तक तो टोटल नंबर ऑफ वेज हो गए एट। ओके, इसको काउंटिंग प्रिंसिपल में लिखने का मेथड क्या है कि आपके पास देखिए ये पूरा का पूरा सेट जो है रिपीट हो रहा है यहाँ पे, तो जो रिपीट हो रहा है जितनी बार ये है, ये आपके पास फोर टाइम्स है, अब ये इतनी बार ही रिपीट, ये फोर टाइम्स ही रिपीट हो रहा है, तो यहाँ पे लिखिए फोर, और इसका जो बेस है ये कितना है, टू है, तो यहाँ पे आ गया आपके पास टू। क्लियर। तो यही हमारे पास यहाँ पे भी अगर आप देखिए तो counting principle, fundamental principle of counting भी यही कहता है कि अगर किसी एक इवेंट की ऑकरेंस एम वेज से हो सकता है और उसके बाद दूसरी इवेंट एन वेज से हो सकती है, तो टोटल जो नंबर ऑफ डिफरेंट वेज हैं of occurring of two event is M cross N. ठीक है, इसे एक एग्जाम्पल और लेते हैं। देखिए यहां पे क्या था क्वेश्चन में, यहां पे क्वेश्चन में जो आपके पास दो बंडल थे, एक जीन्स का, यहां पे दो जीन्स थी, यहां पे आपके पास फोर टी शर्ट्स थी। अगर आपके पास फोर टी शर्ट ही होती सिर्फ, तब क्या होता? ओके, तो देखिए क्वेश्चन में बहुत ज्यादा वैरायटी है। अब मान लीजिए आपके पास सेकंड क्वेश्चन ले लेते हैं कि जहां पे बंडल की फॉर्म में नहीं है, कि आपके पास फोर डिजिट्स गिवन है, फोर डिजिट्स गिवन है, कौन कौन सी है, वन टू थ्री एंड फोर। आपको टू डिजिट नंबर फॉर्म करना है, टू डिजिट नंबर फॉर्म करना है, तो क्या क्या वेज होंगे, तो हम दोनों ही करते हैं, लिस्टिंग मेथड से भी करते हैं और Fundamental principle of counting से भी करते हैं। ओके, अब आपके पास क्या, देखिए यहाँ पे बंडल नहीं है, यहाँ पे पहले क्या था, इससे पहले वाले में दो जीन्स थी और यहाँ पे आपके पास चार टी शर्ट थी, तो एक आपको यहां से लेना था तो यहां से लेने के मेथड टू हो गए, और इसमें से भी एक लेना था तो यहां से भी लेने के मेथड फोर थे। ओके, तो ये आपके पास टोटल नंबर ऑफ वेज आ गए। अब आपके पास क्या है, अब आपके पास फोर नंबर्स हैं, टू डिजिट नंबर फॉर्म करना है तो क्या कर सकते हैं? देखिए पहला जो डिजिट है, पहला डिजिट वन हो सकता है, पहला डिजिट टू हो सकता है, पहला डिजिट थ्री हो सकता है और फिर पहला डिजिट फोर हो सकता है। अब जब पहला डिजिट वन होगा तो दूसरा डिजिट क्या होगा, टू भी हो सकता है, थ्री भी हो सकता है और फोर भी हो सकता है। जब सेकंड डिजिट टू होगा तो क्या होगा, पहला जो फर्स्ट डिजिट टू होगा, जब ये फर्स्ट डिजिट टू है तो सेकंड डिजिट वन हो सकता है, थ्री हो सकता है और फोर हो सकता है। थ्री के केस में वन, टू एंड फोर, फोर के केस में वन, टू एंड थ्री, यही पॉसिबिलिटी बनेंगे। टू डिजिट नंबर जब आप फॉर्म करेंगे तो ये जो एक बार आपने वन ले लिया तो जो नेक्स्ट आएगा उसमें से आपके पास एक डिजिट कम हो जाएगा, आपके पास चॉइस कम रह जाएंगी। जब आपको टू डिजिट नंबर यहां पे बनाना है वन टू थ्री फोर में से, तो जब आपने एक नंबर यहां पे फर्स्ट डिजिट में लिख दिया तो सेकंड वाले डिजिट के लिए तो आपके पास चॉइस कम रह गई, तो इसीलिए थ्री आ गई। तो क्या क्या हो गया आपके पास, one two one three one four. तो ये जो थ्री है देखिए ये पूरा यहां पे रिपीट कर रहा है, पूरा सेट यहां पे रिपीट किया, ये पूरा सेट यहां पे थ्री टाइम्स रिपीट किया। सेम एलिमेंट होना जरूरी नहीं है, नंबर ऑफ टाइम्स, ये देखिए सेम थ्री टाइम्स रिपीट किया। तो इसी तरह से अगर हम लोग सबसे पहले लिस्टिंग मेथड देखें तो क्या हो गया, two one two three two four, three one three two three four and four one four two four three. ये तो लिस्टिंग मेथड हो गया, काउंट कर लीजिए कैलकुलेशन करके, three six nine and twelve, twelve ways हो गए। अगर हम इसे काउंटिंग टेक्निक से करें तो काउंटिंग टेक्निक से क्या कहेंगे, इसी को देखिए, इसको कॉन्सेप्ट, इसको वैसे भी देख लीजिए, यहाँ पे शॉर्टकट क्या है कि ये आपके पास थ्री वेज हो गए, तो थ्री वेज ही रिपीट कर रहे हैं यहाँ पे, और यहाँ पे जो टोटल इसका बेस है वो कितना है, वन टू थ्री फोर, तो ये आ गया फोर, तो टोटल नंबर ऑफ वेज हो गए four into three that is twelve. Counting technique से क्या करेंगे हम, काउंटिंग टेक्निक से करने के लिए क्या कहा था कि if an event can occur in n different ways, तो सबसे पहले पहली इवेंट क्या है, पहली इवेंट है आपके पास, इसमें हम ब्लॉक बनाएंगे। अब पहली इवेंट क्या है कि इस ब्लॉक में आपको एक नंबर डालना, टू डिजिट नंबर है ना, तो टू डिजिट नंबर में ये जो फर्स्ट डिजिट है इसे कितने तरीके से कर सकते हैं, तो आपके पास चार नंबर्स हैं, चार डिजिट है, तो चार वेज से ही आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब दूसरा डिजिट कितने नंबर ऑफ, कितने नंबर ऑफ वेज से, अब एक इवेंट हो चुकी, अब हमें and if when it has occurred a second event can occurred in n different ways. अब सेकंड इवेंट क्या है कि उस टू डिजिट नंबर का सेकंड डिजिट लेना, तो चूंकि आप एक नंबर तो ले चुके, अब जो सेकंड डिजिट लेंगे उसके लिए टोटल नंबर ऑफ वेज क्या है, एक नंबर तो आपका कंज्यूम हो गया, तो तीन ही नंबर में से एक नंबर लेना है, तो वो हो गया आपके पास नंबर ऑफ वेज थ्री। तो जो टोटल नंबर ऑफ वेज है that is four into three that is twelve. Okay, तो ये जो है आपको देखो, मैंने इसलिए ये वाला आपको कॉन्सेप्ट बताया जिससे आपको विजुअलाइज हो जाए सारे ग्रुप्स।
अदरवाइज हम लोग डायरेक्ट इसे शॉर्टकट जो Fundamental principle of counting है उसी से करेंगे। अब इसी में जर्नलाइजेशन आ जाता है। जर्नलाइजेशन बहुत सिंपल है, कहता है कि अगर कोई इवेंट एम वेज से हो and when it has occurred a second event can occur in n different ways, and when it has occurred a third event can occur in p number of ways and so on, then the total number of different ways of occurring of an event is so. अभी तक हमारे पास क्या था इससे, इस वाले में कि हमारे पास दो ही इवेंट थी, एक एम इवेंट हुई और उसके बाद एन इवेंट हुई, एन नंबर ऑफ वे से सेकंड इवेंट हुई। आपके पास पहली event m number of ways से हुई, दूसरी event n number of ways से हुई। तो आपने Fundamental principle of counting से कहा कि total number of ways for occurring of two different event is m into n. अब आपके पास क्या है, अब आपके पास बहुत सारी इवेंट आ गई, एम इवेंट हो गई, फर्स्ट इवेंट एम वेज से हो गई, उसके बाद when it has occurred second event n ways से हो गई, when it has occurred third event p number of ways से हो गई, when it has occurred fourth event किसी और नंबर ऑफ वेज से हो गई। तो total number of different ways of occurring of the all event is m cross n cross p and so on. This is just generalization of fundamental principle of counting. तो ये लिख लेते हैं स्टेटमेंट। तो देखिए यही हम लोगों ने लिखा, if an event can occur in n different ways and when it has occurred a second event can occur in n different ways. पहली इवेंट आपके पास m ways से हुई, सेकंड इवेंट n ways से हुई, following which a third event can occur in p different ways and so forth, then the total number of different ways of occurrence of all the event is m cross n cross p. इसको थोड़ा सा एक बार क्वेश्चन एग्जांपल से समझ लेते हैं। जैसे अभी हमने प्रीवियस एग्जांपल में किया कि आपके पास टू जीन्स है, ओके, तो जीन्स को आप सेलेक्ट करेंगे तो कितने नंबर ऑफ वेज से ये इवेंट होगी, J1 और J2, दो ही हो गया। इस, इसके डायरेक्ट हम लोग यहाँ पे काउंटिंग टेक्निक भी ले सकते हैं। तो दो जीन्स को हम लोग कितने नंबर ऑफ वेज से सेलेक्ट चूज कर सकते हैं, दो से कर सकते हैं, इनटू। अब आपके पास फोर टी शर्ट्स हैं, जैसे एज यूजुअल ये कॉम्बिनेशन तो वही बन गया। तो आप जीन्स वन के साथ टी वन ले सकते हैं, देन टी टू। आप कहेंगे सर सेम ही क्वेश्चन है तो आप दोबारा क्यों करा रहे हैं, तो सेम नहीं है, थोड़ा सा हम इसका आगे फर्दर एक्सपेंशन करेंगे। तो यहां पे आपके पास क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। ये मैं आपको बता ही चुका हूं कि यहां तक अभी यहां पे क्या था, ये फोर बताया था मैंने। देखिए ये सारे के सारे एज इट इज रिपीट कर रहे हैं, फोर वेज है, ये भी फोर ही है, तो यहाँ फोर लिख दीजिए, यहाँ पे टू। लिस्टिंग मेथड में करेंगे तो J one T one J one T two, okay, इस तरह से चलेगा।
अब आपके पास क्या थ्री शूज भी हैं। अब एक थर्ड इवेंट आ गई and this event can occur in three different ways. तो थ्री डिफरेंट वेज में होते साथ ही हम यहां पे तो लिख देंगे काउंटिंग प्रिंसिपल से थ्री। ओके, इसका या इसका आसान तरीका यह है कि जितने आपको नम, जितने इवेंट हो उतने ब्लॉक बनाइए। पहले ब्लॉक में डालिए कि कितने नंबर ऑफ वेज से कर सकते हैं। तो पहला जो इवेंट आपके पास टू जीन्स है, टू जीन्स में से एक जीन्स सेलेक्ट करना, नंबर दो नंबर ऑफ वेज है। सेकंड है ब्लॉक बनाइए, सेकंड ब्लॉक में सेकंड इवेंट, फोर टी शर्ट में से एक टी शर्ट कितने नंबर ऑफ वेज से ले सकते हैं, फोर वेज से ले सकते हैं। थर्ड ब्लॉक बनाइए, थर्ड ब्लॉक में थर्ड इवेंट थ्री शूज है, थ्री शूज को कितने नंबर ऑफ वेज से चूज कर सकते हैं, थ्री ही वेज से चूज कर सकते हैं। तो total number of ways, different ways of occurrence of all the event is two into four into three. तो ये ब्लॉक मेथड है, यही हम लोग आगे करेंगे, पर ये बेस्ड है Fundamental principle of counting पे। लिस्टिंग मेथड देखते हैं, इससे थोड़ा विजुअलाइज होंगी चीजें। अब T1 के साथ आप S1 शूज ले सकते हैं, S2 शूज ले सकते हैं, S3 शूज ले सकते हैं। T2 के साथ आप S1 ले सकते हैं, S2 ले सकते हैं, S3 ले सकते हैं। इसी तरह से T3 के साथ ले सकते हैं S1, S2 और S3। इसी तरह से T4 के साथ चलेंगे, T1, T2, ये वाले हर कॉम्बिनेशन के साथ, इसके साथ भी S1, S2 और S3। तो देखिए ये जो आपके पास थ्री हैं, ये जो थ्री थ्री के कॉम्बिनेशन है, यही तो रिपीट कर रहे हैं। तो क्या यहां पे आ जाएगा, देखिए थ्री, ये थ्री थ्री का ही तो रिपीट हो रहा है। इसका बेस, हर एक थ्री का बेस सेम आ रहा है, देखिए ये देखिए। तो क्या हो जाएगा, लिस्टिंग मेथड से ही हो जाएगा टू इंटू, अगर आप इसकी लिस्टिंग करेंगे तो क्या हो जाएगा, J one T one S one, J one T two, J one T one, J one T one S two, J one T one S three, एक तो ये बन गया। फिर J1 के साथ T2 चलेगा, J one T two S one, J one T two S two, J one T two S three and so on. तो इस तरह से कितने बना पाएंगे, two into four eight, eight into three twenty four, that is answer is twenty four. अब इसमें क्या था, इसमें ये जो आपके पास इवेंट है ये अलग अलग बंडल की फॉर्म में है। ये आपके पास टू जीन्स है, फोर जीन्स है, थ्री शूज है। अगर आपके पास क्या हो जाए, सेम जो क्वेश्चन था कि फोर डिजिट नंबर है, आपके पास क्या है, फोर डिजिट, फोर डिजिट्स है, फोर डिजिट्स है, और आपको इस बार थ्री डिजिट नंबर फॉर्म करना है, थ्री डिजिट नंबर फॉर्म करना है। तो कैसे करेंगे, आपके पास देखिए पहला डिजिट आप वन ले सकते हैं, टू ले सकते हैं, थ्री ले सकते हैं, फोर डिजिट ले सकते हैं। अब जब आपने वन ए वन लिया तो वन तो कंज्यूम हो गया, अब आपके पास क्या बचा? देखिए अब यहाँ पे हम लोग काउंटिंग प्रिंसिपल भी काउंटिंग प्रिंसिपल भी करते हैं और लिस्टिंग मेथड भी करते हैं। थ्री डिजिट नंबर फॉर्म करना है, मींस तीन डिजिट हमें चूज करनी है। तो तीन हमारे पास इवेंट्स हो गई। तो पहली इवेंट क्या है, यहाँ पे यहाँ पे आपके पास टोटल नंबर है वन टू थ्री फोर। आपने यहाँ पे एक नंबर चूज करना, ये आपकी पहली इवेंट है। तो कितने नंबर ऑफ डिफरेंट वेज हैं? फोर। आप फर्स्ट चूज कर सकते हैं, सेकंड, थर्ड, फोर्थ कोई से भी चूज कर सकते हैं। जब आपने यहाँ पे एक नंबर चूज कर दिया तो एक तो कंज्यूम हो गया, कोई भी एक कंज्यूम हो गया। अब यहाँ पे आपके पास जो टोटल फोर थे, अब जो रिमेनिंग बचे वो थ्री बचे। अब सेकंड इवेंट में आपके पास चॉइस कितनी रह गई? थ्री रह गई। तो थ्री नंबर ऑफ वेज से आप चूज कर सकते हैं। जब आपने सेकंड चॉइस ले ली तो आपका एक नंबर, एक डिजिट और कंज्यूम हो गया। अब आपके पास चॉइस एक कम रह गई, अब आपके पास सिर्फ दो चॉइस रह गई। अब उन दो चॉइस को आप कितने नंबर ऑफ वे से ले सकते हैं? दो नंबर ऑफ वे से ले सकते हैं। तो ये हो जाएगा four into three into twelve. तो ये तो हो गया आपके पास। देखिए यहाँ पे आपके पास बंडल की फॉर्म में नहीं है, जैसे यहाँ पे जीन्स टी शर्ट आपके बंडल की फॉर्म में थे। तो क्वेश्चन देखिए है एक ही तरह का, पर थोड़ा सा जो है उसका लुक है वो अलग है। अब अगर हम इसे लिस्टिंग मेथड से करें तो पहले आपने वन ले लिया, टू भी ले सकते हैं, टू भी ले सकते हैं, थ्री भी ले सकते हैं और फोर भी ले सकते हैं। जब वन ले लिया आपने तो वन के बाद जो सेकंड डिजिट है वो टू हो सकती है या थ्री हो सकती है या फोर हो सकती है, क्योंकि वन तो कंज्यूम हो गया। अब जब वन के साथ आपने सेकंड डिजिट टू ले ली तो वन और टू दोनों ही कंज्यूम हो गया, तो आप थर्ड डिजिट थ्री ले सकते हैं या फोर ले सकते हैं। यहां पे जब आपने वन के साथ थ्री ले लिया तो वन, दो डिजिट वन और थ्री तो कंज्यूम हो गई, आपके पास डिजिट क्या बची? टू और फोर। इसी तरह से जब वन के साथ आपने फोर ले लिया तो वन और फोर कंज्यूम हो गई, बचा टू और थ्री। तो ये आपके पास टोटल नंबर ऑफ वेज होंगे। इसी तरह से देखिए यहां पे आपके पास दो दो की, ये जो दो दो है यही पूरा यहां पे रिपीट हो रहा है, तो यहां लिख दीजिए टू। अब वन के साथ इस, इसका बेस देखिए टू है, इन दोनों का बेस टू, इन दोनों का बेस सिंगल, इन दोनों मतलब बेस सेम चल रहा है। इसी तरह से अब अगर हम यहां पे देखें तो इसका बेस वन है। इसी तरह से टू के लिए भी आपको क्या मिलेगा, वन, वन भी मिलेगा, थ्री भी मिलेगा और फोर की भी चॉइस मिलेगी। तो ये फिर सेम चलेगा। फिर वन के साथ आपको मिलेगा टू और वन के साथ आपको मिलेगा थ्री और फोर ले सकते हैं। ओके, तो यहां पे आपके पास क्या आ गया, यहां पे आपके पास आ गया थ्री। और इसी तरह से यहां पे आपके पास क्या है, one two three four, four choice है, तो आपके पास यहां पे आ गया फोर। अगर आप इसकी लिस्टिंग करें तो क्या बनेगा, देखिए वन टू थ्री ये वाला, ये, ये वाला वन टू थ्री, इसी तरह से one two four, one three two, one three four, इसे लिस्टिंग कर दीजिए।
1 4 2 1 4 3, तो ये 1 वाले सेट के आ गए, ये 2 3 4 1 वाला पूरा हो गया, ये पूरा 1 वाला हो गया। इसी तरह से 2 वाला, 3 वाला और 4 वाला, ये सब चलेंगे। तो टोटल अगर आप इसे काउंट करेंगे तो 24 होंगे। ये आपके पास यहाँ पे 6 है 1 के लिए, 6 ही 2 के लिए मिलेंगे, 6 ही 3 के लिए मिलेंगे, 6 ही 4 के लिए मिलेंगे। ओके, तो ये कोशिश करी हम लोगों ने आपको दोनों चीजें, इसे कराने का फायदा ये हुआ कि विजुलाइज हो। अब इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि इसमें देखिए ये ब्लॉक मेथड ध्यान रखिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि रिपीटेशन है या नहीं है। अब इन सभी क्वेश्चंस में जो अभी हम लोगों ने किया कि रिपीटेशन अलाउड नहीं थी। रिपीटेशन का मतलब यह है कि अगर आपने एक बार 1 ले लिया, इस वाले ब्लॉक में एक बार अगर 1 ले लिया तो 1 कंज्यूम हो गया, खर्च हो गया, उसे आप दोबारा नहीं ले सकते। पर अगर रिपीटेशन अलाउड हो जाए फिर क्या होगा, देखिए अब इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चलेगा, इफ रिपीटेशन अलाउड्स, तो इस केस में नंबर ऑफ वेज कि number of ways of forming R digit number, हमें आर डिजिट नंबर बनाना है out of N number. N number हमारे पास है, जैसे अभी हमने ऊपर में से 5 में से 2 डिजिट नंबर बनाया, 3 डिजिट नंबर बनाया, तो जो total number of when repetition is allowed तो नंबर ऑफ वेज होंगे N raise to the power R. Okay, कैसे देखिए कि अब आपके पास क्या है कि आपके पास सपोज फिर से वही 4 डिजिट है, टोटल नंबर ऑफ डिजिट आपके पास नंबर ऑफ डिजिट है 4, नंबर ऑफ डिजिट्स है 4, और आपको बनाना है 3 डिजिट नंबर फॉर्म करना है, 3 डिजिट नंबर ये फॉर्म करना है, और कंडीशन इस बार है कि रिपीटेशन अलाउड। काउंटिंग आपके पास इस मेथड से तो सिंपल आ रहा है कि 4, इसका जो आंसर है इसका आंसर होगा आपके पास 4 रेज टू द पावर 3। आपके पास टोटल नंबर ऑफ डिजिट और रिपीटेशन अलाउड है। ये होगा कैसे, क्या क्या बनेगी वो देख लीजिए, क्या फर्क है। आप 1 ले सकते हैं, 2 ले सकते हैं, 3 ले सकते हैं, 4 ले सकते हैं। डिजिट है 1 2 3 4। ओके, अब 1 के साथ क्या ले सकते हैं, इससे पहले वाले में जब रिपीटेशन अलाउड नहीं थी तो 1 यहाँ पे कंज्यूम हो गया, तो आपके पास बचता था 2 3 4, पर चूंकि यहाँ पे रिपीटेशन हो सकता है, 1 के साथ 1 आ सकता है, तो 1 के बाद 1 2 3 और 4। ओके, रिपीटेशन अलाउड है, यानी कि आपके पास यहां पर एक कॉम्बिनेशन 1 1 1 का भी आ सकता है। 1 2 3 4 में से आपने पहले में जो number of ways to choose first number is 4, यहां पे आपके पास 4 था, सेकंड में आपके पास ये एक नंबर कंज्यूम हो गया, तो सेकंड वे में आपके पास पहले बचे थे थ्री, पर अब की बार क्या है, रिपीटेशन अलाउड होने के कारण ये वन दोबारा आ सकता है, तो यहाँ पे आपके पास चूज करने की जो आपके पास चॉइसेस हैं वो फोर ही रही, और इसी तरह से यहाँ पे भी चॉइसेस फोर ही रही। और लिस्टिंग मेथड से मैं आपको यहाँ पे करके दिखा रहा हूं, तो ये हो गया four into four into four, that is four cube. तो ये तो ब्लॉक मेथड हो गया आपके पास काउंटिंग टेक्निक, और यहाँ पे आपके पास लिस्टिंग मेथड से भी देख लीजिए। अब फिर वन के बाद चॉइस क्या बचेगी, वन टू थ्री एंड फोर। ये वन कंज्यूम नहीं हुआ, हमने वन के पास दोबारा से चॉइस खोली रही, तो क्या होगा देखिए ये आपके पास इसी तरह के फोर फोर के सेट मिलते रहेंगे, फिर ये फोर के सेट फोर के साथ बाउंड हो रखे हैं, और ये जो फोर है ये यहाँ पे फोर के साथ बाउंड हो रखे हैं, यानी कि four into four into four. आप कर भी सकते हैं one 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 two one one three one one four, इसी तरह से इसकी लिस्टिंग भी कर सकते हैं। क्लियर? तो this is all about fundamental principle of counting, और आगे का permutation कॉम्बिनेशन काफी हद तक इसी के ऊपर बेस्ड है। तो चलिए अब इसमें एक एग्जांपल, एक कुछ एग्जांपल और ले लेते हैं जो कि इस चीज को क्लियर करेगा कि एग्जांपल is okay. तो हमारे पास एक क्वेश्चन है कि ये suitcase bag having lock containing three wheels, अब उसमें थ्री व्हील्स हैं यहाँ पे वन टू थ्री, ठीक है, each marked zero to nine which can be opened in three specific digit, और जीरो टू नाइन इस पे मार्क्ड है। अब जीरो टू नाइन की हमारे पास चॉइस है, यानी कि टोटल जो चॉइस है हमारे पास वो टेन डिजिट्स हैं, which can be opened in three specific digit. अब यहाँ पे इस पे भी जीरो टू नाइन मार्क है, इस पे भी जीरो टू नाइन मार्क है, इस पे भी जीरो टू नाइन मार्क है, और इसमें से कोई एक चूज कर सकता है, इसमें से कोई एक चूज कर सकता है, इसमें से कोई एक चूज कर सकता है। तो आपके पास टोटल नंबर ऑफ वेज कितने हैं, तो total number of ways to open the suitcase. तो सबसे पहला केस बनेगा कि when repetition allowed, zero to nine में से कोई सा भी एक नंबर ले सकते हैं, तो दस है, दस, टेन आपके पास नंबर ऑफ वेज हो गए। जी, यहां पे भी आपके पास टेन नंबर ऑफ वेज हो गए और थर्ड में भी टेन नंबर ऑफ वेज हो गए। रिपीटेशन अलाउड है, यानी कि अगर यहां पे एक बार मान लीजिए थ्री आ गया तो यहां पे भी थ्री आ सकता है और यहां पे भी थ्री आ सकता है। इसी तरह से अगर यहाँ पे फाइव आ गया तो यहाँ पे भी फाइव आ सकता है, यहाँ पे भी फाइव आ सकता है। This is called repetition allowed. तो यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वेज हो गए ten raise to the power three, okay, that is one thousand. और if repetition not allowed, repetition allowed नहीं होगी तो क्या होगा, रिपीटेशन, अब हम लोग लिस्टिंग मेथड नहीं करेंगे, ब्लॉक बना के करेंगे। तो इफ रिपीटेशन नॉट अलाउड, तो पहले वाले में यहां पे आपको जो पहला ब्लॉक है इसे तो आप चूज कर सकते हैं टेन नंबर ऑफ वेज से, जीरो टू नाइन में से कोई सा भी नंबर हो सकता है। जो भी एक नंबर आ गया वो कंज्यूम माना जाएगा और यहां पे आपके पास एक चॉइस कम हो जाएगी, यानी कि नाइन चॉइसेस मिलेंगी।
आपने सपोज 5 सेलेक्ट कर लिया यहाँ पे, अब जो बाकी के यहाँ पे है 5 नहीं रह जाएगा, 0 to 9 except 9 except 5, तो आपके पास एक नंबर कम हो गया, यानी कि 9 चॉइसेस रह गई। इसी तरह से थर्ड में आपके पास 8 चॉइस रह गई, that is repetition not allowed, तो नंबर ऑफ वेज हो जाएगा 10 into 9 into 8, that is 720। Okay, तो बहुत सिंपल सिंपल है। चलिए अब हम लोग ML Aggarwal की एक्सरसाइज 8.2 सॉल्व करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि if in a cricket match how many choices can be made for man of the match. अब आपको थोड़ा क्रिकेट के बारे में जानकारी होनी चाहिए। आपके पास दो टीम है, 11 प्लेयर यहाँ पे और 11 प्लेयर यहाँ पे, यानी टोटल नंबर ऑफ प्लेयर्स आपके पास, मैन ऑफ द मैच तो कोई एक ही होता है और दोनों टीम में से होता है, ध्यान रखिएगा। तो टोटल नंबर ऑफ प्लेयर यहाँ पे हो गए आपके पास 22। अब 22 में से एक ही मैन ऑफ द मैच होगा, तो इन 22 में से एक को जो चूज कर सकते हैं वो कितने तरीके से एक चूज करना है, 22 है तो कितने तरीके से चूज कर सकते हैं, 22 नंबर ऑफ वेज से। तो नंबर ऑफ वेज, ठीक है, बहुत इजी है। तो ब्लॉक बना के करिए। यहाँ पे आपको देखिए एक ही ब्लॉक बनाना है, एक ब्लॉक क्यों बनाना है, क्योंकि एक आदमी चू, एक प्लेयर चूज करना है आपको, एक ही इवेंट करानी है आपको यहाँ पे। ओके, अब आपके पास सेकंड क्या है कि in a class there are 22 girls and 17 boys. 22 girls हैं आपके पास, गर्ल्स हैं 22 और बॉयज हैं 17। The teacher want to select either a girl और अ बॉय। आपको गर्ल या बॉय में से कोई भी एक सेलेक्ट कर सकता है to represent the class in a function. तो जब आपके पास गर्ल्स या बॉयज में से कोई सा भी चॉइस कर सकता है तो, तो आपके पास दो तरीके हैं ऐसे कि देखिए अब आपके पास क्या बॉय 22 तो गर्ल्स है और 17 बॉयज है, और कोई एक चूज करना आइदर दिस और दिस। तो और के केस में जब एंड होगा तब तो fundamental principle of counting for multiplication लगेगी, अगर और का केस होगा तो fundamental principle of counting with addition लगेगी, यानी कि ऐड हो जाएगा। तो हमारे पास 22 में से एक चूज करना है, यानी कि टोटल नंबर ऑफ वेज, तो number of ways of selecting either a girl और ए बॉय, तो 22 में से एक कितने तरीके हैं, 22 में से एक सेलेक्ट करने के 22 नंबर ऑफ वेज है। और है यहां पे देखिए ध्यान रखिएगा, यहां पे और है, या तो ये या ये, तो इसलिए प्लस आएगा। और 17 बॉयज में से एक आपको बॉय सेलेक्ट करना है, तो कितने नंबर ऑफ वेज हैं, 17, तो दैट इज दिस इज 17, तो टोटल नंबर ऑफ वेज हो गए 39। इसे हम सिंपल भी देख सकते हैं। देखिए आपके पास आपको या तो बॉय या गर्ल को एक सेलेक्ट करना है, तो टोटल आपके पास है 39, 22 प्लस 17, और 39 में से कोई एक होना चाहिए, तो आपके पास टोटल नंबर ऑफ वेज हो गए 39।
इस तरह से भी कर सकते हैं। इन दोनों को आपने यहाँ पे बॉयज और गर्ल्स को ही ऐड कर दिया। ओके, कोई सा भी मेथड आप अप्लाई कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन कहता है in a class there are 17 girls and 22 boys, in how many ways can the teacher form a team of one girl and one boy from amongst the student of the class to represent the school in a quiz. अब आपके पास क्या है, फर्स्ट में बॉयज हैं आपके पास 22 और गर्ल्स हैं आपके पास 17। तो टोटल नंबर ऑफ, देखिए हम थोड़ा सा लैंग्वेज आप अपने लिख लीजिएगा, टोटल नंबर ऑफ वेज, आपको एक बॉय चूज करना है तो आपके पास देखिए अब हम ब्लॉक मेथड यूज करेंगे, यहाँ पे दो हम लोगों को चूज करना है, एक बॉय एंड गर्ल, यहाँ पे एंड है। तो आपके पास टोटल बॉयज कितने हैं 22, तो 22 में से कितने नंबर ऑफ वेज से आप इसे चूज कर सकते हैं 22 वेज से। गर्ल्स कितनी है 17, तो 17 गर्ल्स में से आप सेकंड चॉइस जो है कितने नंबर ऑफ वेज से हो सकती है 17 वेज से। तो टोटल नंबर ऑफ वेज तो fundamental of principle of counting से क्या हो जाएगा 22 इंटू 17। देखिए कितना इजी है कि ये इवेंट आपकी एम वेज से हो रही है और when it has occurred second event can occurred in n number of ways, then the total number of ways to occurring two event is m cross n. Okay, बहुत सिंपल है। सेकंड देखते हैं, of 11 cricket player one is to be chosen as captain and other as vice captain. अब देखिए यहां पे आपके पास ये दो है, ये आपके पास हो गया कैप्टन और ये हो गया आपके पास वाइस कैप्टन। ठीक है, नंबर ऑफ प्लेयर्स कितने, नंबर ऑफ प्लेयर्स है 11। How many choices are there, तो number of ways choose captain and vice captain. तो देखिए इससे ऊपर वाले क्वेश्चन में यहां पे बंडल की फॉर्म में बॉय 22 बॉयज और 17 गर्ल्स थी, तो इसमें से आपको एक 22 में से एक सेलेक्ट करना था, 17 में से एक सेलेक्ट करना था। अगर आपको 22 में से ही दो सेलेक्ट करने पड़ जाते तो क्या होता 22 और दूसरे वाले की चॉइसेस रह जाती 21। इसी तरह से यहां पे हमारे पास है, हमारे पास 11 प्लेयर है, हमारे पास क्या है 11 प्लेयर है। 11 प्लेयर में से कैप्टन चूज करेंगे पहले, तो कैप्टन चूज करने के जो हमारे पास नंबर ऑफ वेज होंगे वो कितने होंगे 11। अब जैसे 11 आपने किया तो एक जो प्लेयर है वो तो कंज्यूम हो गया, अब आपके पास नंबर ऑफ प्लेयर रह गए 10। तो जो वाइस कैप्टन चॉइस करने की जो आपके पास चॉइसेस रह जाएंगी वो एक कम हो जाएगी, दैट इज 10 रह जाएगी। तो number of ways to choose captain and vice captain is 11 into 10, कितना ईजी है, दैट इज 110। इसी तरह से अब अगर हम थर्ड देखें कि Lata wants to go abroad by air and return by ship, अब जाएगी तो वो एयर से। थर्ड देखते हैं, जाएगी वो एयर से और रिटर्न करेगी शिप से। He has a choice of six different airlines, तो एयरलाइंस तो हैं उसके पास सिक्स और शिप्स हैं उसके पास फोर। जाएगी वो किससे? एयरलाइन से, और रिटर्न होगी किससे? शिप से। तो in how many way she can perform her journey. तो क्या होगा अब उसको क्या करना है, देखिए फिर से ब्लॉक बनाइए, यहां पे उसको ये हो गई इसके जाने का, और यहां पे हो गया इसका जाने का गोइंग, और यहां पे रिटर्निंग का। तो ये आपके पास एयरलाइन से जाएगी और यहां पे आपके पास शिप से आएगी। आपके पास एयरलाइन टोटल चॉइस है सिक्स, सिक्स में से कितनी चॉइस यहां पे ले सकती है, सिक्स नंबर ऑफ वे से जा सकती है। और रिटर्न के आपके लिए शिप से आना है तो शिप की चॉइसेस हैं फोर, तो फोर में से एक चॉइस यहां से ले सकती है, means total number of ways to return is four. तो total number of ways to perform his journey is six into four. तो क्या आ जाएगा, देखिए कितने सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, एक एक लाइन के क्वेश्चन है, सिर्फ समझने वाली बात है, पर सारे आप विजुअलाइजेशन में बार बार कह रहा हूं, आप क्वेश्चन को समझ लीजिएगा ढंग से, धीरे धीरे करके ये शुरू होंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। There are four doors in lotus temple, in how many ways can a person enter the temple and leave by a different door. तो डोर तो है आपके पास फोर। देखिए अब आपके पास एक ही बंडल में, मतलब जैसे था ना आपके पास बॉयज ट्वेंटी टू थे, गर्ल्स सेवनटीन थी, इसमें से एक चूज करना है, इसमें से एक चूज करना है। अब ऐसा नहीं है, अब आपके पास ये ट्वेंटी टू में से ही दो चूज करने हैं। तो इसी तरह से क्या है कि फोर डोर्स है, एक पर्सन को एंटर करना है, ये हो गया एंटर, एंड ये उसको उसके बाद लीव भी करना है, तो ये हो गया लीव। तो लीव करना है बाय अ डिफरेंट डोर, यानी कि रिपीटेशन अलाउड नहीं है, यानी कि जिस डोर से एक बार वो एंटर कर गया उस डोर को कंज्यूम कर लिया उसने, उसको फिर लीव नहीं कर सकता। तो एंटर करने के नंबर ऑफ वेज कितने हैं, फोर। अब फोर में से एक डोर कंज्यूम हो गया तो लीव कितने नंबर ऑफ डोर से कर सकता है, थ्री से। तो टोटल नंबर ऑफ वेज कितना हो गया, फोर इंटू थ्री। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड का सेकंड देखते हैं। Four person A B C D, अब आपके पास A B C D four person है। To give lecture to an audience, in how many ways can the organiser arrange the order of their presentation. इनको कैसे अरेंज कर सकते हैं, मींस आपको इनको अरेंज करना है, तो आपके पास चार ही ऑर्गेनाइजर है, इनको चार नंबर ऑफ वेज से ही आप और अरेंज कर सकते हैं। तो पहले वाले ब्लॉक में आप इन चार में से किसी भी एक को आप भेज सकते हैं, यानी कि total number of ways is four. अब आपने मान लीजिए बी को भेज दिया, तो आपके पास क्या रह गया, तीन आपके पास लेक्चरर रह गए। तो जो सेकंड इवेंट जो है वो थ्री वे से हो सकती है, यानी कि सेकंड लेक्चर तीन में से कोई एक लेक्चरर ले सकता है, तो टोटल नंबर ऑफ वेज थ्री हो गए। अब मान लीजिए सी भी कंज्यूम हो गया, मान लिया डी भी हो सकता है, ए भी हो सकता है, हमने मान। अब आपके पास टोटल नंबर ऑफ वेज बचे टू, यानी दो लेक्चरर बचे और दो में से उनको अरेंज कर सकते हैं दो ही तरीके से।
अब दो में से ये भी ये भी कंज्यूम हो गए। अब आपके पास एक ही लेक्चरर बचा और एक ही आपका लास्ट लेक्चर है, तो एक तरीके से हो सकता है। मींस जो total number of number of ways of for presentation is four into three into two into one, that is twenty four. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए कि find the number of four letter words. अब की बार हमारे पास फोर लेटर वर्ड्स है विद और विदाउट मीनिंग। हमें four letter word find out करना है विद और without meaning, which can be formed out of the letter of the word rose. Rose हमारे पास है आर ओ एस ई, इनसे हमें फोर लेटर वर्ड बनाना है। Repetition of letter is not allowed. तो जब हम लोग लेटर बनाएंगे, फोर लेटर वर्ड बनाएंगे, फोर लेटर वर्ड बनाएंगे तो क्या होगा, जो पहला लेटर होगा वो रोज में से ही कोई एक होगा, यानी कि हमारे पास total number of choices four है, तो फोर में से कोई एक होगा। सेकंड लेटर जब हम लोग चूज करेंगे तो इन्हीं चार में से एक तो यहां पे कंज्यूम हो गया, सपोज हमारे पास ओ कंज्यूम हो गया, सपोज एज्यूम कर लिया, जरूरी नहीं है। हमारे पास चॉइस बची तीन, तो तीन में से कोई एक ले सकते हैं, यानी कि थ्री। अब हमारे पास दो चॉइसेस कम हो गई, ओ भी कंज्यूम हो गया, एस भी कंज्यूम हो गया, सपोज ई भी हो सकता था। हमारे पास चॉइस बची दो, तो दो चॉइस को हम लोग दो नंबर ऑफ वेज से चूज कर सकते हैं। अब हमारे पास चॉइस बची एक, तो मींस जो टोटल नंबर ऑफ वेज है वो क्या है, four into three into two into one. Clear हो गया। अब इसी तरह से दिस इज ट्वेंटी फोर। अब in how many ways can the letter of the word mother, अब की बार आपके पास है mother, can be arrange to form the word beginning with T. अब जरा ध्यान रखिए, अब आपके पास है mother, M O T H E R. आपको how many ways then the can the letter of the words mother भी, इसे कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं। मींस वही है आपके पास कि one two three four five six, आप कितने सिक्स लेटर वर्ड इससे बना सकते हैं, one two three four five six. तो अगर हम लोग सिंपल क्वेश्चन से चलें तो फिर वही है आपके पास यहाँ पे टोटल सिक्स है। पहली चॉइस, पहला वर्ड जो है आप सिक्स वे से चूज कर सकते हैं, सेकंड आप फाइव से कर सकते हैं, थर्ड फोर से, फोर्थ थ्री से, फिर आपके पास एक कंज्यूम हो गया, फिर लास्ट एक बचा। ये तो आपका सिंपल मेथड था, पर इसने यहाँ पे कंडीशन लगा दी। इस बार कंडीशन क्या लगा दी, कंडीशन लगा दी कि be arrange to form word beginning with T, की पहला लेटर जो है हमेशा टी होगा। मींस अब आपके पास यहां पे जो ये सिक्स वर्ड है, one two three four five six, one two three four five six, इसमें जो पहला है वो टी है। T means what? T means कि आपके पास टोटल जो यहाँ पे आपके पास मदर था, ये जो मदर था आपके पास, इसमें पहला जो आपको चूज करना है वो टी चूज करना है, यानी एक ही टी है और उसमें से एक ही चूज करना है, यानी कि जो total number of possible ways हैं, total number of ways to choose first is one only. ध्यान रखिएगा कि यहां पे आपके पास जो पहले के लिए चॉइस है वो सिर्फ एक है, क्योंकि एक ही टी है और एक ही टी को चूज करना है। ओके, अब टी तो हो गया कंज्यूम। अब सेकंड जो वर्ड है वो कितने वे से चूज कर सकते हैं। अब आपके पास बचे फाइव मदर में से M O M O H E R ये बचे। सेकंड जो नंबर है वो आप फाइव वे से चूज कर सकते हैं। अब आपके पास टी कंज्यूम हो गया, सपोज एच कंज्यूम हो गया सपोज, तो अब आपके पास बची फोर चॉइस। तो फोर चॉइस में से थर्ड जो आपके पास थर्ड जो नंबर है वो आप फोर वे से, देन इसी तरह से थ्री, देन टू, देन वन। तो आपके पास जो टोटल नंबर ऑफ चॉइसेस हो जाएंगी वो हो जाएंगी वन इंटू, देखिए इस बार इसने कंडीशन लगा दी, अब धीरे धीरे कंडीशन लगाना शुरू करेंगे क्वेश्चंस में। ओके, तो क्वेश्चन थोड़ा सा टफ होने शुरू हो जाएंगे। तो टोटल नंबर ऑफ वेज हो गए वन ट्वेंटी। ओके, चलिए नेक्स्ट इसका थर्ड पार्ट देखते हैं। थर्ड पार्ट है आपके पास कि for a group photograph three boys and two girls, आपके पास थ्री बॉयज हैं, stands in a line in all possible ways. आपके पास थ्री बॉयज और थ्री गर्ल्स जो है स्टैंड हो रहे हैं in all possible ways. How many photo could be taken if each photo corresponding to each such arrangement. अब आपको सिंपल कुछ नहीं करना, आपके पास थ्री बॉयज है और थ्री गर्ल्स है, उनको आपको अरेंज करना है। वन टू थ्री फोर, इसमें कोई कंडीशन नहीं दे रखी कि दो बॉयज एक साथ आए दो गर्ल्स। अभी देखिए धीरे धीरे क्वेश्चन टफ होता चला जाएगा। ये कहेगा कि दो बॉयज एक साथ आए, यहाँ पे सिर्फ बॉयज आने चाहिए, बॉयज एक साथ आने चाहिए, गर्ल्स एक साथ आनी चाहिए, या एक बॉयज और एक, एक बॉय, दो बॉयज के बीच में एक गर्ल्स आनी चाहिए। इस तरह से जो है ये कंडीशन अलग अलग लगाते चले जाएंगे, तो वो अरेंजमेंट धीरे धीरे करके चेंज होते चले जाएंगे। यहाँ पे कोई अरेंजमेंट नहीं है, यहाँ पे सिंपल कहा कि आपके पास थ्री बॉयज हैं टू गर्ल्स हैं and stands in a line in all possible ways, how many photos could be taken in such. इसमें बॉयज और गर्ल्स को अलग अलग डिस्टिंग्विश करने का कोई मतलब ही नहीं है, यानी टोटल आपके पास फाइव है और फाइव को आपको टोटल को अरेंज करना है, कितने नंबर ऑफ वेज से आप अरेंज कर सकते हैं। आपके पास नंबर ऑफ पॉसिबल अरेंजमेंट कितने हो गए, यहां पे कोई कंडीशन नहीं दे रखी है। तो पहले को आप जो पहला स्टूडेंट है वो फाइव में से कोई सा भी एक ले सकते हैं, यानी कि फाइव नंबर ऑफ वेज हो गए। दूसरा जो है, अब एक तो एक बॉय या एक गर्ल में से कोई भी एक तो कंज्यूम हो गया आपका चांस, तो अब आपके पास सेकंड बचे चार वेज, थर्ड बचे three, then fourth two, then fifth one, that is five into four into three into two into one, that is twenty into three sixty into one twenty. Okay, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। फोर्थ क्या कहता है कि six picture are to be arranged.
In a line from left to right on a wall of an art gallery, six pictures है हमारे पास, ये फर्स्ट सिक्स पिक्चर्स हैं, उसे अरेंज करना है from left to right. How many arrangement are possible, कितने अरेंजमेंट पॉसिबल है। तो लेफ्ट टू राइट जब आपको अरेंज करना है तो <clears throat> सिक्स पिक्चर्स हैं, तो पहले यहां पे आप कितनी, कौन कितने नंबर ऑफ चॉइसेस आपके पास अवेलेबल है, सिक्स में से कोई सा भी एक रख सकते, कोई सी भी एक पिक्चर रख सकते, फिर दूसरी चॉइस कोई सा भी एक रख सकते बची हुई पांच में से एक, तो एक पिक्चर तो आप ऑलरेडी यहां पे इंस्टॉल कर चुके, अब दूसरी पिक्चर जो है वो आपके पास फाइव चॉइसेस है, उसमें से कोई एक ले सकते हैं। पिक्चर्स के लिए चॉइस बची फोर, फोर्थ के लिए बची थ्री, फिफ्थ के लिए बची टू एंड सिक्स के लिए बची वन। तो नंबर ऑफ अरेंजमेंट कितना हो गया, नंबर ऑफ अरेंजमेंट्स हो गए आपके पास six into five into four into three into two into one. Five तक तो जो है मल्टीप्लीकेशन वन ट्वेंटी आती है, इधर सिक्स भी है तो दैट इज सेवन ट्वेंटी। क्लियर। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। फिफ्थ कहता है Sandy has five shirts, four pants, three pair of shoe socks and two pair of shoes. आपके पास फाइव शर्ट्स हैं, फोर पैंट्स हैं, थ्री पेयर ऑफ सॉक्स हैं, टू पेयर शूज हैं। In how many different ways can he dress himself. तो ये तो मैं करा चुका हूं। तो अब आपको जो आपको ड्रेस्ड अप होने के लिए चार इवेंट है आपके पास। एक आपको शर्ट चूज करनी है, एक आपको पैंट चूज करनी है, एक आपको सॉक्स चूज करनी है और एक आपको शूज चूज करने हैं। तो शर्ट चूज करने के जो नंबर ऑफ पॉसिबल वेज है वो कितने हैं, फाइव है, क्योंकि फाइव आपके पास शर्ट्स है तो फाइव में से फाइव ही नंबर ऑफ वेज है टू चूज शर्ट। इसी तरह से पैंट चूज करने के फोर, सॉक्स चूज करने के थ्री और शूज चूज करने के टू। तो टोटल नंबर ऑफ वेज जो हो जाएंगे, टोटल नंबर ऑफ वेज कितने हो जाएंगे, यहाँ पे Fundamental principle of counting लग जाएगा। This is five into four into three into two. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। How many three letter code words are possible using the first ten letter of English alphabet? अब फर्स्ट टेन अल्फाबेट्स लिए यानी कि A B C D E F G H I J, J तक हो गया आपका। ओके, इसमें से आपको थ्री लेटर कोड वर्ड बनाना है। तो अब आपके पास थ्री लेटर कोड वर्ड का मतलब हो गया, फर्स्ट है।
रिपीटेशन नॉट अलाउड। तो थ्री लेट, थ्री, uh, लेटर कोड बनाना है, तो पहला लेटर जो आपके पास चॉइस करने के लिए जो नंबर ऑफ वेज हैं वो कितने हैं, तो 10 में से कोई सा भी एक चूज कर सकते हैं। अब रिपीटेशन नॉट अलाउड, अब देखिए यहाँ पे एक पहला केस है रिपीटेशन नॉट अलाउड। अगर आपने एक बार ए ले लिया तो ए को दोबारा नहीं ले सकते, बी ले लिया तो बी को दोबारा नहीं ले सकते, कोई भी एक ले लिया तो मींस अब आपके पास ए कम हो गया। सपोज ए कम हो गया, ए सपोज मान लिया ए कम हो गया हमारे पास, ए हमने छोड़ दिया, बी भी हो सकता था, सी भी हो सकता था। अब आपके पास चॉइसेस बची 9, तो सेकेंड लेटर 9 वेज से ले सकते हैं। अब आपके पास सपोज बी भी कंज्यूम हो गया, अब आपके पास चॉइसेस बची 8, तो आपने 8 हो गया, that is this is 10 into 9 into 8। Okay, अब सेकंड जो है इसमें रिपीटेशन अलाउड है, रिपीटेशन अलाउड, तो क्या हो जाएगा, अब आपके पास, अब आपके पास पहला जो चॉइस है वो आप 10 वेज से फिल कर सकते हैं। अब जो आपने सपोज आपने एफ ले लिया, पर एफ अभी भी दोबारा भी आप ले सकते हैं क्योंकि रिपीटेशन अलाउड है, मींस चॉइसेस आपके पास दोबारा से सेम रही 10 की 10। फिर एफ आपके पास दूसरी बार भी, यहां पे भी मान लिया आपने एफ ले लिया, यहां पे भी एफ ले लिया, एज्यूम कर रहे हैं हम लोग। अब आपके पास एफ की चॉइस अभी भी रही, means total number of choices अभी भी 10 है, यानी कि 10। तो Fundamental principle of counting के अकॉर्डिंग ये हो जाएगा 10 इंटू 10 इंटू 10, और मैं डायरेक्ट भी बता चुका हूं n raise to the power r means 1000, और ये हो जाएगा 720। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। How many outcomes are possible when a coin is tossed two time. एक क्वाइन है, अब वो उस क्वाइन में क्या हो सकता है, हेड आ सकता है और यहाँ टेल आ सकता है। अब दो बार टॉस करी इसको, पहली बार टॉस करी, देखिए पहली बार टॉस करी, फिर उसके बाद वो इवेंट खत्म। तो पहली बार जब टॉस करेंगे आपके पास तो कितने पॉसिबल आउटकम आएंगे, दो ही पॉसिबल आउटकम आएंगे। जब इस कॉइन को पहली बार टॉस करेंगे तो एक इवेंट खत्म हो गई। हम क्या कहते थे कि when an event occur in m different ways and when it has occurred the next event occurred in n number of ways. अब एक बार ये हो चुकी है, अब क्या हुआ, दोबारा से इसे टॉस किया तो फिर क्या होगा, हेड आएगा या टेल आएगा। तो जब दोबारा टॉस किया तो जो सेकंड इवेंट है उसमें नंबर ऑफ वेज कितने हो गए, 2 हो गए। तो टोटल नंबर ऑफ वेज कितने हो गए, तो total number of outcomes first coin tossed 2 times, तो कितना हो गया, 2 into 2 that is 4। Okay, इसी तरह से सेकंड जो है सेकंड जो है, अब इस बार थ्री टाइम्स किया। अब देखिए दोबारा से अब क्या हुआ, पहली बार टॉस किया तो नंबर ऑफ आउटकम कितना हुआ, टू, नंबर ऑफ वेज टू, वो इवेंट खत्म हो गई। अब आपने दोबारा टॉस कर दिया तो कितने नंबर ऑफ वेज से आप इसे फिल कर सकते हैं, टू वेज से, खत्म हो गई। तीसरी बार टॉस किया तो कितना हो गया, two, means two raise to the power three, means इसी तरह से अब सिंपल है कि अगर फोर टाइम टॉस्ड करेंगे तो क्या होगा, two raise to the power four that is sixteen, और फोर्थ है हमारे पास फाइव टाइम अगर हम टॉस करेंगे तो two raise to the power five that is thirty two. Simple, clear. चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Given six flags of different colour, six flags हैं हमारे पास डिफरेंट कलर के। How many different signal can be generated by hoisting the flag of vertical pole. एक वर्टिकल पोल पे फ्लैग है तो आपके पास सिक्स हैं, one two three four five six, okay. अब आपको क्या करना है, signal can be generated by hoisting the flag on a vertical pole one below the other if each signal requires the use of two flag. अब आपको क्या है, इन छह में से सिर्फ दो, मतलब आप अब दो सिर्फ आ, कलर आपको देने हैं, उससे सिग्नल बन जाएगा। तो दो, दो कलर देंगे ऊपर से लेके नीचे तक, सिर्फ दो कलर देने। आपके पास यहां पे कितने, यहां पे आपके पास है टोटल सिक्स। तो पहला कलर देने की जो चॉइसेस हो जाएंगी वो हो जाएंगी सिक्स, और दूसरा कलर चॉइस देने की चॉइसेस हो जाएंगी फाइव। एक तो ऑलरेडी दे चुके, ओके, क्योंकि अगर सेम कलर देंगे तो सिग्नल का तो पता ही नहीं चलेगा ना, तो यहाँ पे रिपीटेशन अलाउड है नहीं है, इसका कोई मतलब नहीं है। आपका बड़ा अंडरस्टूड है कि repetition not allowed. Each signal require the use of two flag, तो नंबर ऑफ वेज कितने हो जाएंगे, कितने डिफरेंट सिग्नल हो जाएंगे। तो फर्स्ट केस है, क्लियर हो गया। तो how many different signal by hoisting two flag, six into five. अब सेकंड क्या कह रहा है, तीन फ्लैग है, तो अब इसमें से जो आपके पास ये जो टोटल सिक्स फ्लैग थे, one two three four five six, इसमें से आपको तीन सिग्नल लेने हैं। तो पहला सिग्नल आप ले सकते हैं सिक्स नंबर ऑफ सिक्स कलर में से कोई सा भी ले सकते हैं। अब एक कलर कंज्यूम हो गया तो दूसरा फाइव में से फाइव बचे, फाइव में से कोई ये ले सकते हैं, और तीसरा four, that is number of different signals by hoisting three flags कितना हो जाएगा, six into five into four, that is ये थर्टी था तो ये हो जाएगा वन ट्वेंटी। क्लियर। नेक्स्ट क्या है, थर्ड, फोर फ्लैग, तो six into five into four into three that is three sixty. देखिए एक एक क्वेश्चन करिएगा, सारी चीजें क्लियर होती चली जाएगी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। How many three digit number can be formed from the digit 1 2 3 4 5? आपके पास 1 2 3 4 5, ये टोटल जो है आपके पास 5 डिजिट्स हैं। 3 डिजिट नंबर बनाना है तो 3 डिजिट नंबर बनाना है यानी कि पहला डिजिट लेना है, दूसरा लेना है और तीसरा लेना है। अब repetition of digit is allowed, repetition allowed है यहां पे, रिपीटेशन अलाउड, तो डायरेक्ट कर रहे हैं अब हम लोग 3 digit number and number of ways to form 3 digit number. तो क्या होगा, अब इस पहली चॉइस 5 में से कोई एक ले सकते हैं, यानी कि 5 चॉइसेस आपके पास हैं। फिर एक चॉइस आपकी रिपीटेशन अलाउड है, तो अगर आपने यहां पे सपोज, सपोज 1 ले लिया तो 1 की चॉइस अभी भी खुली रहेगी, क्यों? क्योंकि रिपीटेशन अलाउड है। मींस जो नंबर ऑफ सेकंड वेज है वो भी 5 है और थर्ड भी 5 है, मींस ये हो जाएगा 5 क्यूब मींस 125। और सेकंड में इफ रिपीटेशन नॉट अलाउड तो क्या हो जाएगा, पहली चॉइस आपके पास 5 वे से हो सकती है, फिर 1 आपका कंज्यूम हो गया तो चॉइसेस रह गई 4, फिर चॉइस रह गई 3, that is 5 into 4 into 3, that is 60। Clear? अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं। How many 4 digit number can be formed in which all digits are different? अब आपके पास जो टोटल डिजिट्स होती है, ध्यान रखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ओके, अच्छा क्वेश्चन। अब एक एक करके कंडीशन लगनी शुरू होंगी। जो टोटल डिजिट होती है आपके पास वो कितनी होती है, वो होती है आपके पास 10। 10 कौन सी, 0 टू 9, ओके। आपको क्या करना है, 4 डिजिट नंबर बनाना है। देखिए अब यहां पे आपको 4 डिजिट नंबर बनाना है, तो number of ways to form 4 digit number क्या होगा, in which all digits are different, means repetition allowed नहीं है। तो 4 डिजिट नंबर के लिए आपके पास पहली चॉइस क्या होगी, देखिए आपके पास 0 टू टोटल डिजिट 10 है, पर 10 चॉइसेस नहीं होंगी, आपके पास चॉइसेस होंगी 9। 9 चॉइसेस क्यों होंगी, क्योंकि यहां पे 0 नहीं आ सकता। पहला, पहली डिजिट जो है could not be 0, first digit could not be, नहीं दे रखा है उसने, आपको ध्यान रखना है, कुड नॉट बी 0। तो आपके पास चॉइसेस क्या है, 0 1 2 3 4 5 6 7 8 एंड 9, इसमें से चॉइस आपके पास सिर्फ 9 है।
अब सेकंड को देखिए ध्यान से, अब इसके बाद सेकंड और इंपॉर्टेंट हो जाता है। आपने कोई एक डिजिट ले ली, सपोज आपने तीन थ्री ले लिया तो थ्री तो कैंसिल हो गया। अब आपके पास चॉइस कितनी बची, इनमें से तो बची आपके पास एट चॉइस, पर एक चॉइस ये भी तो थी, ये सिर्फ आप फर्स्ट प्लेस पे ही तो नहीं ले सकते, सेकंड प्लेस पे तो ले सकते हैं। यहां तो बची एट और एक हो गई जीरो, मीन सेकंड के लिए आपके पास चॉइस हो गई अगेन नाइन। अब आपने मान लिया कि ले लिया जीरो, अब आपके पास चॉइस कितनी बची, अब आपके पास चॉइस बची एट, और फिर आपने एक सपोज ले लिया फाइव, तो चॉइस बची सेवन। दैट इज जो number of ways is nine into nine into eight into seven. Clear, बहुत इंपॉर्टेंट है। Four five three six is our answer. Question number tenth का सेकंड पार्ट देखते हैं। How many three digit number can be formed without using the digit two three five six seven and nine. Means जो डिजिट वी कैन यूज वो कौन कौन से हैं, डिजिट वी कैन यूज वो कौन कौन सी हैं, वो है जीरो वन टू नहीं कर सकते, थ्री नहीं कर सकते, फोर कर सकते हैं, फाइव सिक्स सेवन नहीं कर सकते, एट कर सकते हैं। तो हमें थ्री डिजिट नंबर बनाना है। तो अब three digit number, number of ways to form three digit number क्या हो जाएगा, देखिए थ्री डिजिट नंबर बनाना है तो पहले में आपके पास चॉइसेस कितनी है, जीरो नहीं हो सकता थ्री डिजिट नंबर में, तो यानी चॉइसेस हैं आपके पास थ्री। अब सेकंड में आपके पास कितनी चॉइसेस हैं, फोर में से कोई से भी हो सकता है, और थर्ड में क्या है, फोर में से कोई भी हो सकता है। रिपीटेशन दिया नहीं है कि अलाउड नहीं है, इसलिए यहां पे आपके पास आपने सपोज जीरो वन फोर एट में से वन ले लिया पहले में, तो दूसरे में वन हो सकता है, तीसरे में भी वन हो सकता है, यानी कि वन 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 एक चॉइस है। थ्री डिजिट नंबर बनाना है तो number of ways to form three digit number is three into four into four, that is three into four twelve into four forty eight. This is our answer. Okay, तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में ML Aggarwal की एक्सरसाइज 8.2 के नेक्स्ट आगे के क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व करेंगे। मेरा लेक्चर अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। With that all, thank you.